हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learningwithgautam YouTube channel में। तो आज के स्टूडियो हम करने वाले हैं class12 political science के most VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि 2006 में इजराइल ने किस देश पर आक्रमण किया था? तो 2006 में इजराइल ने लेबनान देश पर आक्रमण किया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? तो हर एक साल 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कितने देश सदस्य हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है उसमें 190 देश सदस्य है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत के संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ था? भारत जो था वो संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ था? तो भारत शामिल हुआ था 30 अक्टूबर 1945 को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। भारत जो था ये संयुक्त राष्ट्र संघ में 30 अक्टूबर 1945 को शामिल हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? दूसरा विश्व युद्ध जो था वो उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के 1945 तक चला था और पहला विश्व युद्ध जो था ये 1914 से लेकर के 1918 तक चला था। दोनों को अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो ये स्थापना जो है ये हुआ था वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 1957 में अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है उसका मुख्यालय जो है वो हेग में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि परमाणु अपसार संधि कब अस्तित्व में आई थी? तो परमाणु अपसार संधि जो थी ये उन्नीस सौ अड़सठ में अस्तित्व में आई थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि हथियार लड़ाने से अच्छा है जुबान की लड़ाई लड़ो, ये कथन किसका था? तो ये कथन था कार्ल मार्क्स का। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा उन्नीस सौ पचास में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा ने किस नई व्यवस्था को जन्म दिया था? किस नई व्यवस्था को जन्म दिया था? तो शांति स्थापना को जन्म दिया था 1950 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने। याद रखिएगा 1950 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने शांति स्थापना की व्यवस्था को जन्म दिया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि लीग ऑफ नेशन के उत्तराधिकारी के रूप में अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना हुई थी। किसकी स्थापना हुई थी? तो ये स्थापना हुआ था संयुक्त राष्ट्र संघ की। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। लीग ऑफ नेशन के उत्तराधिकारी के रूप में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि क्यूबा संकट किस वर्ष उत्पन्न हुआ था? तो क्यूबा संकट जो था ये वर्ष उन्नीस सौ बासठ में उत्पन्न हुआ था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से यानी कि जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से कौन सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? कौन नहीं है? तो इसमें इटली जो हो जाएगा ये सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है। ब्रिटेन, फ्रांस और चीन ये तीनों जो है सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य है। इटली जो है ये सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और देखिए अभी तक आप लोग पीडीएफ नहीं लिए तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, जो लोग इस पीडीएफ को ले चुके हैं बहुत सारे बच्चे वो लोग थोड़ा वीडियो को स्किप करके देखिएगा क्योंकि आप लोग तो ले चुके हैं। और जो लोग इस पीडीएफ को नहीं ले चुके हैं वो लोग देख लीजिएगा उनको पीडीएफ में क्या क्या मिलेगा और किस तरह से पीडीएफ को लेना है। अगर आप लोग ये पीडीएफ को लेते हैं तो आपका जो भी सब्जेक्ट होगा, जैसे आपका कोई भी सब्जेक्ट होगा, आर्ट्स का सब्जेक्ट में कोई भी सब्जेक्ट होगा, उस पांचों या छह सब्जेक्ट का आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगा। किसी का पांच सब्जेक्ट रहता है आर्ट्स में, या किसी का छह भी रहता है, किसी किसी का एक एक्स्ट्रा में भी सब्जेक्ट रहता है। तो आपका पांच सब्जेक्ट हो या छह सब्जेक्ट हो, वो इसी में दस में से आपका कोई पांच या छह सब्जेक्ट होगा। कौन कौन सब्जेक्ट आपका हो सकता है, तो आपका हिंदी हो सकता है, history, political science, English, geography, music, home science, psychology, sociology, economics. तो इसी दस में से कोई आपका पांच या छह सब्जेक्ट होगा। अब इसमें से आप जो भी आपका पांच या छह सब्जेक्ट होगा उसका पीडीएफ आप लोग ले सकते हैं। और पीडीएफ में आपको मिलेगा क्या क्या, तो इसमें आपको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन मिलेगा। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो दो ही फॉर्म में पूछे जाते हैं, या तो क्वेश्चन पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव के रूप में, सब्जेक्टिव के रूप में, और सब्जेक्टिव में लघु उत्तरीय प्रश्न पूछा जाता है या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा जाता है। तो सभी क्वेश्चन आप लोगों को मिलेगा और चैप्टर वाइज मिलेगा, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेगा। जैसे अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आपका politicalscience तो सब्जेक्ट हो होगा ही, तो एग्जाम्पल के तौर पर हम बता देते हैं कि politicalscience अगर आप लोग लीजिएगा तो उसमें क्या क्या आपको मिलेगा। जैसे अगर आप लोग politicalscience का पीडीएफ लेते हैं तो politicalscience में आप लोग को पता ही होगा कि टोटल अट्ठारह चैप्टर है। politicalscience में कितने चैप्टर है, तो अट्ठारह चैप्टर है। अब अठारह चैप्टर के चैप्टर वाइज यानी कि पहला चैप्टर से लेकर के लास्ट के चैप्टर तक chapter wise important objective question answer आपको मिलेगा और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी मिलेगा, जो कि चैप्टर वाइज रहेगा, यानी कि चैप्टर वाइज फर्स्ट चैप्टर से लेकर के लास्ट के चैप्टर तक chapter wise important objective question answer मिलेगा और chapter wise important subjective question answer मिलेगा। इसी तरह से एक चैप्टर का नहीं मिलेगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट हो या छह सब्जेक्ट हो उसका पीडीएफ आप लोगों को मिलेगा। और पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें। पच्चीस रुपये जो आप लोग के लिए रखें ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे से अच्छे से कर सकेगा, हर एक बच्चा अफोर्ड कर सके, इसलिए जो इस पीडीएफ का प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये ही रखे हैं ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा। अब लेना किस तरह से है तो ये देख लीजिए, ये नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पर आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं। जैसे ये नंबर आप लोग फोन पे, गूगल पे या पेटीएम में डालिएगा, नाम आ जाएगा गौतम कुमार। उसमें आप लोग क्या कीजिएगा, पच्चीस रुपया डाल करके उसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोग को इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज देना है और अपना सब्जेक्ट जो भी होगा आपका पांच सब्जेक्ट वो आप लोग बता दीजिएगा। आपका जो पांच सब्जेक्ट का पीडीएफ होगा या छह सब्जेक्ट का पीडीएफ होगा, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा बता दीजिएगा, आप लोग को जो पीडीएफ है वो मिल जाएगा। अब पीडीएफ लेके आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप लोग भी ले सकते हैं। इसमें आप अगर आप लोग लेते हैं ना, जो भी आपका पाँच या छः सब्जेक्ट होगा उसमें अगर आप लोग अच्छे से पीडीएफ को पूरा पढ़ लेते हैं तो आपको उसके अलावा और भी कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि उस पीडीएफ में सब कुछ ऐड कर दिए। जो भी आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन इसमें ऐड कर दिए चैप्टर वाइज। अगर आप लोग इस पीडीएफ को लेकर के अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करते हैं तो आपके एग्जाम में बहुत ही अच्छे नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट सभी प्रश्न इसमें ऐड कर दिए हैं। आपके बोर्ड एग्जाम में जितना भी क्वेश्चन आएगा इसी पीडीएफ से रहेगा, नाइन्टी नाइन परसेंट क्वेश्चन जो आएगा और इसी पीडीएफ से आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा। आप लोग ले सकते हैं इस पीडीएफ को। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं। पीडीएफ का प्राइस बताई दिए, सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को अफोर्ड कर सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकेगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से कौन दक्षेस का सदस्य नहीं है। चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि दक्षेस का सदस्य कौन नहीं है। तो चीन जो है ये दक्षेस का सदस्य नहीं है, भारत, मालदीव और भूटान ये तीनों देश जो है दक्षेस के सदस्य देश है। चीन जो है ये दक्षेस का सदस्य देश नहीं है। और दक्षेस क्या है इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन जब बताए थे उस समय आप लोग को ऑलरेडी बता चुके हैं। दक्षेस में कितने देश सदस्य हैं वो सब आपको बता दिए थे। अगला क्वेश्चन है हमारा कि सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य कितने होते हैं? तो सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य जो होता है वो 10 होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो विश्व बैंक की जो स्थापना है वो हुआ था 1944 में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 1944 में विश्व बैंक की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि वर्ल्ड सोशल फोरम की पहली बैठक किस देश में हुई थी? तो वर्ल्ड सोशल फोरम की जो पहली बैठक है वो ब्राजील में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि दक्षेस का पहला सम्मेलन किस राष्ट्र में हुआ था, किस देश में हुआ था? तो दक्षेस का जो पहला सम्मेलन था वो हुआ था बांग्लादेश में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दक्षेस का पहला सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो बांग्लादेश में हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि सन 1960 के दशक में ब्रिटेन को किससे जूझना पड़ा था? तो ब्रिटेन को केन्या से जूझना पड़ा था सन 1960 के दशक में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ऊर्जा संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ऊर्जा संरक्षण अधिनियम जो था ये पारित किया गया था 2001 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 2001 में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम को पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है खाड़ी देशों में सबसे अधिक तेल भंडार कहाँ स्थित है? कहाँ पे स्थित है? तो सऊदी अरब में स्थित है खाड़ी देशों में सबसे अधिक तेल भंडार, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत के द्वारा क्यूटा, क्योटो प्रोटोकॉल 1977 पर कब हस्ताक्षर अनुमोदन किया गया था? कब हस्ताक्षर अनुमोदन किया गया था भारत के द्वारा क्योटो प्रोटोकॉल पे? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 2002 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 2002 में 1977 में, 2002 में भारत के द्वारा क्योटो प्रोटोकॉल जो 1977 में हुआ था उस पर हस्ताक्षर व अनुमोदन किया गया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध किससे है? तो मानव अधिकार की रक्षा से एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो विश्व व्यापार संगठन जो है उसका स्थापना जो है वो 1995 में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि कश्मीर के भारत में विलय पत्र पर किसने हस्ताक्षर किया था? तो राजा हरि सिंह ने कश्मीर के भारत में विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था। अगला क्वेश्चन है 1956 में भारतीय राज्यों के पुनर्गठन का आधार क्या था? तो 1956 में भारतीय राज्यों का पुनर्गठन का जो आधार था वो था भाषा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य पुनर्गठन आयोग, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया था? इसका गठन जो है वो वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत पाकिस्तान विभाजन का आधार क्या बनाया गया? तो भारत पाकिस्तान विभाजन का जो यानी कि बंटवारा का जो आधार था वो था धार्मिक बहुसंख्या का आधार। धार्मिक बहुसंख्या का आधार भारत पाकिस्तान विभाजन यानी कि बंटवारा का आधार था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री यानी कि होम मिनिस्टर कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री थे। अगला क्वेश्चन है हमारा कि गोवा भारतीय संघ का राज्य किस वर्ष हुआ? गोवा जो थे भारतीय संघ का राज्य किस वर्ष बना था? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 1987 में गोवा जो थे भारतीय संघ का राज्य बना था।
अगला क्वेश्चन है, आज़ादी मिलते ही भारत की चौथी प्रमुख चुनौती किसे कहा गया था? किसे कहा गया था? तो अंग्रेजों को कहा गया था। आज़ादी मिलते ही भारत की चौथी सबसे प्रमुख चुनौती, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अंग्रेजों को। अगला क्वेश्चन है, भारत के विभाजन के कारण यानी कि भारत के बंटवारे के कारण कितने लोगों को अपने घर बाहर छोड़कर जाना पड़ा था? कितने लोगों को जाना पड़ा था? तो अस्सी लाख लोगों को, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। भारत के बंटवारे के कारण अस्सी लाख लोग जो थे उनको अपना घर बार छोड़कर बाहर जाना पड़ा था। अगला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना में औद्योगिकरण पर विशेष बल दिया गया? किस पंचवर्षीय योजना में? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में, दूसरी पंचवर्षीय योजना में औद्योगिकरण पर विशेष बल दिया गया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, द्विराष्ट्र की बात किसने कही थी? द्विराष्ट्र की जो बात है वो किसने कहा था? तो मुस्लिम पक्ष के जो लोग थे, मुस्लिम लीग के जो लोग थे, उन्होंने द्विराष्ट्र की बात कहा था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आंध्र प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो आंध्र प्रदेश जो था उसको अलग राज्य का दर्जा वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में दिया गया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राज्य पुनर्गठन आयोग को कब बनाया था? तो केंद्र सरकार ने राज्य पुनर्गठन आयोग को वर्ष उन्नीस सौ तिरपन नाइनटीन फिफ्टी थ्री में बनाया था। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कश्मीर के भारत में विलय पत्र पर किसने हस्ताक्षर किए थे? तो राजा हरि सिंह ने हस्ताक्षर किया था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और देखिए इसका पीडीएफ तो आप लोगों को WhatsApp Group पर ही मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, वहां से आप लोग WhatsApp Group में ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और ऊपर जो पीडीएफ बताए वो जैसे ही आप लोग पच्चीस रुपये पे कीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट भेजिएगा, अपना सब्जेक्ट बताइएगा, तो आप लोगों को पांचों और जो सब्जेक्ट को पीडीएफ जो होगा वो आप लोगों को मिल जाएगा। आपका चाहे पांच सब्जेक्ट हो या छह सब्जेक्ट हो, उसका पीडीएफ जो होगा वो आप लोगों का मिल जाएगा। और अगर आप लोग किसी और बोर्ड से होंगे, जैसे यूपी बोर्ड से होंगे या झारखंड बोर्ड से होंगे या किसी भी और बोर्ड से होंगे, तो आप लोग हिंदी इंग्लिश को छोड़ करके आपका जो भी और सब्जेक्ट हो तीन चार सब्जेक्ट, उसका पीडीएफ आप लोग ले सकते हैं। सबका सिलेबस जो है, सभी बोर्ड का सिलेबस सेम ही रहता है, बस हिंदी इंग्लिश का जो सिलेबस रहता है हर एक बोर्ड का सब अलग रहता है, और क्वेश्चन पूछने का जो पैटर्न है वो सब बोर्ड का अलग रहता है। नहीं तो सिलेबस जो है वो हर एक बोर्ड का सेम ही है, किसी बोर्ड का अलग नहीं है, सबका सेम ही है, बस हिंदी और इंग्लिश का जो सिलेबस है वो हर एक बोर्ड का अलग रहता है। अगर आप लोग और किसी बोर्ड से होंगे, biharboard के अलावा यूपी बोर्ड से होंगे, तो भी आप लोग ले सकते हैं उस पीडीएफ को, बस आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश जो है वो छोड़ करके और सब्जेक्ट ले सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत में लौह पुरुष की संज्ञा किसे दी गई? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत में लौह पुरुष की संज्ञा दी गई है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम आम चुनाव में, भारत के पहले यानी कि प्रथम आम चुनाव में सब के समय कितने देश, कितने लोग जो थे वो साक्षर थे? भारत में जिस समय पहला आम चुनाव हुआ था उस समय भारत के कितने प्रतिशत लोग जो थे वो साक्षर थे, साक्षर थे यानी कि पढ़े लिखे थे? तो पंद्रह फीसदी लोग, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय जनसंघ के संस्थापक और अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय जनसंघ के संस्थापक और अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी थे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया था? तो भारत में निर्वाचन आयोग का जो गठन है वो वर्ष उन्नीस सौ पचास में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के जो संस्थापक थे वो आचार्य नरेंद्र देव थे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ उनतीस में नेशनल रिवोल्यूशनरी पार्टी की स्थापना किस देश में हुई थी? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मैक्सिको देश में सन उन्नीस सौ उनतीस में national revolutionary party revolutionary party की स्थापना की गई थी मैक्सिको देश में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ उनतीस में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय जनता पार्टी जो है यानी कि बीजेपी जो है उसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले आम चुनाव में दूसरे स्थान पर कौन सी पार्टी थी? तो भारत के पहले आम चुनाव में दूसरी स्थान पर सोशलिस्ट पार्टी थी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दूसरे आम चुनाव की सबसे बड़ी कौन सी राजनीतिक पार्टी, यानी कि दूसरा आम चुनाव जो हुआ था उसमें सबसे बड़ी कौन सी राजनीतिक पार्टी जो थी उभर कर आई थी? तो कम्युनिस्ट पार्टी। भारत का जो दूसरा आम चुनाव हुआ था उसमें कम्युनिस्ट पार्टी जो थी वो सामने उभर कर आई थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि दूसरा आम चुनाव भारत में कब हुआ था? दूसरा आम चुनाव जो था वो भारत में वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तीसरा आम चुनाव भारत में कब संपन्न किया गया था? तो तीसरा आम चुनाव जो है भारत में उन्नीस सौ बासठ में संपन्न किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी। उन्नीस सौ बासठ में भारत में तीसरा आम चुनाव जो था वो संपन्न हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। और आप लोग को बता दिया कि इसका पीडीएफ अगर आप लोग लेना चाहते हैं और ले ही लीजिएगा आप लोग इसका पीडीएफ। अगर आप लोग इस पीडीएफ को अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं तो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में जो नाइन्टी नाइन परसेंट क्वेश्चन होंगे वो इसी पीडीएफ से देखने को आपको मिल जाएगा। चाहिए आपको किसी भी सब्जेक्ट को। अगर आप लोग किसी और बोर्ड से होंगे तो सिर्फ आप लोगों को तीन सब्जेक्ट का या चार सब्जेक्ट का पीडीएफ लेना है और हिंदी इंग्लिश का नहीं लेना है। और अगर आप लोग biharboard के बच्चे होंगे तो आप लोग का जो भी सब्जेक्ट हो, पांच सब्जेक्ट हो या छह सब्जेक्ट हो, उसका पीडीएफ आप लोग ले सकते हैं। और पीडीएफ का प्राइस सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये आप लोग के लिए रखें ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी और अच्छे से कर सकेगा। नंबर बताई दिए, नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पर आप लोग फोनपे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी करके उसका स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर भेज करके अपना सब्जेक्ट बता करके इस वीडियो को ले सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।